जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आपकी ये ज़मीन है, यह प्लॉट आपकी है, यानी आपका नाम ए है और यह प्लॉट आपकी है। इस पर किसी व्यक्ति के द्वारा, यानी बी एक दबंग व्यक्ति है और इनके द्वारा आपके ज़मीन पर दखल कर लिया गया है। तो क्या इस सर्वे में अभी जो विशेष भू सर्वेक्षण का कार्य चल रहा है, इसमें आप इस ज़मीन का क्या होगा, यानी क्या ये सर्वे अधिकारी के पास शिकायत करने से यह ज़मीन आपको दिलवा दिया जाएगा, यानी क्या बी को हटा के इस पर आपका पोजीशन करवा दिया जाएगा या नहीं करवाया जाएगा। इसी संबंध में आज के इस वीडियो में हम डिटेल से जानेंगे। और सर्वे कार्यालय के द्वारा यानी पटना कंट्रोल रूम के द्वारा इस पर क्या गाइडलाइंस दिया गया है मंत्रालय के द्वारा, इस पर हम आज चर्चा करेंगे। देखिए, ज़मीन पर यदि किसी आपकी ज़मीन है और इसका पेपर सब आपके नाम पर है या आपके किसी पूर्वज के नाम पर है और किसी दबंग व्यक्ति के द्वारा इस प्लॉट पर बाय जबरन कब्जा कर लिया जाता है, तो इसका आपको कब्जा से मुक्त करवाना होगा। कब्जा से मुक्त करवाने का अलग-अलग प्रोसेस है। प्रोसेस ये है कि आप खुद से, सामाजिक स्तर से या जनता दरबार के माध्यम से, एसडीएम कोर्ट के माध्यम से या फिर सिविल कोर्ट के माध्यम से आप वाद ला सकते हैं कि इस व्यक्ति को हटाया जाए। यहाँ पर हम एक ट्रिक भी बताएंगे कि पहले हम सवाल का जवाब समझ लेते हैं कि सर्वे कार्यालय के द्वारा यानी मंत्रालय के द्वारा जो विभाग है उनका क्या कहना है। यह जानने के लिए हम यहाँ पर उनका जवाब निकाल लिए हैं। यहाँ पर देख लीजिए, 22 नंबर में आपको जो है इसका आंसर मिलेगा। 22 नंबर में सवाल ये है कि कई रैयत अपना खतियान प्रस्तुत करेंगे कि ज़मीन मेरी है, दखल किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किया गया है, अतः मुझे दखल दिलवा दिया जाए। यदि इस तरह का सवाल आप करेंगे तो उनके लिए क्या गाइडलाइंस है सर्वे अधिकारी के लिए, यहाँ पर देखिए। इसमें कहा गया है भूमि सर्वेक्षण के दौरान दखल दिलाने का कार्रवाई नहीं होती है, यह सक्षम न्यायालय या सिविल न्यायालय का कार्य है। खाता रैयत द्वारा प्रस्तुत कागजात के आधार पर विधिवत खोलने की कार्रवाई होगी और कैफियत कॉलम में दखलकार का नाम रहेगा। समझ गए। अब पुनः हम चलते हैं वापस सवाल पर। अब हमारा सवाल ये था कि क्या यह दखल हमको दिलवा दिया जाएगा, तो अभी आपने उत्तर में देखा कि यहाँ पर साफ-साफ कहा गया है कि आप सर्वे का कार्य, सर्वे अधिकारी का कार्य या इस कैंप का कार्य आपको दखल दिलवाना नहीं है, उसके लिए आपको प्रोसेस में जाना होगा। यहाँ पर आपको के लिए ट्रिक ये है कि और एक चीज़ आपने उसमें देखा कि ज़मीन का खाता तो आप ही के नाम पर खुलेगा, ज़मीन का जो खाता होगा वो आप ही के नाम पर खुल जाएगा, लेकिन इसमें होगा क्या, बी का दखल कब्जा आ जाएगा। जैसे पहले एक कॉलम में लिखा जाता था दखल किसका है, ठीक है, तो उसमें कैफियत कॉलम इसमें भी दिया गया है। पहले सिकमीदार का नाम हो जाता था और इसमें दखलकार का नाम रहेगा कि फलाने के दखल कब्जा में सर्वे के समय यह ज़मीन था। अब सवाल ये है कि क्या पहले जैसे सिकमीदार हो जाया करता था तो अब ये दखलकार सिकमीदार का हक रखेगा? इस पर पूरा विभाग मौन है कि इसको कितना अधिकार मिलेगा या नहीं मिलेगा। इससे बचने के लिए हम आपको एक ट्रिक बताते हैं कि यदि रिकॉर्ड में इस व्यक्ति का नाम आ गया जिसका अवैध कब्जा है, यानी जबरन आपके ज़मीन को कब्जा करके रखा है, तो पेपर में तो ये दखल में लिख रहा है सर्वे अधिकारी कि दखल में इसका है, बेशक ज़मीन का खाता आप ही के नाम पर खोल रहा है किंतु दखल में इसका नाम दे रहा है बी का, तो एक कागजी प्रमाण इनको मिल रहा है कि इस ज़मीन पर इनका दखल है। इससे बेहतर ये है कि आप एक काम करिए कि जैसे ही ये सर्वे में आपको पता चल रहा है कि आपका ज़मीन किसी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के दखल कब्जा में है और जवाब से स्पष्ट है कि इसका नाम उसमें आ सकता है, तो आपके लिए एक रेमेडी है कि आप इनको दखल से मुक्त करने के लिए, यानी अपना ज़मीन को आप पुनः प्राप्त करने के लिए आप न्यायालय में एक मुकदमा ले आइए। जैसे ही आप न्यायालय में मुकदमा ले आइएगा और उसका पेपर सर्वे अधिकारी को दे दीजिए, ठीक है, तो अब क्या होगा कि जैसे ही आप वो पेपर सर्वे कार्यालय में दे दीजिएगा, यानी कि आप अपने अमीन को दीजिएगा, तो खाता तो आपके नाम पर खुल ही रहा है, दखल में इसका नाम तो आ ही रहा है, लेकिन उसमें आपका ये मुकदमा संख्या भी अंकित हो जाएगी। कैफियत कॉलम में जहाँ पर दखलकार का नाम लिखा जा रहा था वहाँ पर यह भी उसमें मेंशन हो जाएगा कि आपने इसको हटाने के लिए आप न्यायालय में वाद लेकर आए हैं, ठीक है। तो यदि न्यायालय से आप डिग्री आपके फेवर में चला जाता है तो इसको रिमूव समझा जाएगा, यानी खतियान जो बन जाएगा आपके नाम से, दखल में इसका नाम रहेगा, ठीक है, तो वो मिटेगा तो नहीं, लेकिन उसका इस पर अधिकार नहीं रहेगा, ज़मीन आपका पूरा क्लियर का क्लियर हो जाएगा। एक बार हम यह फिर दोबारा आपके सामने दोहरा देना चाहते हैं कि पहले सिकमीदार का प्रावधान था, लेकिन इस बार सिकमीदार का प्रावधान नहीं है और इस पर विभाग मौन है, यानी कोई भी चीज़ क्लियर कट नहीं कहा है, लेकिन दखलकार में नाम जरूर लिख रहा है। आगे इस पर क्या गाइडलाइंस आता है यह तो देखने वाली बात होगी कि बाद में इस पर क्या निर्णय लिया जाता है। तो आपके पास इस तरह के विवाद से बचने के लिए और अपने ज़मीन को पुनः आपका ही रखने के लिए और कब्जा प्राप्त करने के लिए न्यायालय है, आप न्यायालय में जा सकते हैं और अपने इस सर्वेक्षण में उस केस का नाम अंकित करवा सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।